ओए कम्मे कन्ने टुट्टी जंदा लक बो।
आप इसको Jammu की Neha Kakkar कह के भी बुला सकते
दो गल्लां करिए प्यार दियां। Jammu में कहीं ना कहीं वो प्लेटफॉर्म की कमी है जो कि
तो बाहू प्लाजा के चार बंदे खड़े हो के ताड़ी नहीं ना मारे तो Chatter Box की वीडियो फेल है।
जी। अली दम दम दे अंदर हो लाल मेरी, लाल मेरी। मैंने इतने बड़े बड़े आर्टिस्टों के साथ काम किया हुआ है। अ, मास्टर सलीम जी।
जैसे कि
अदां च मैं तवायफ बन गई।
क्या बात है, दूर से ताड़ियां बज रही हैं।
जुदाई दी thank you so much.
So hello guys, this is meenakshibhagat and you are watching thechatterbox. भाई बहुत से कक्कड़ का नाम आपने सुना होगा, जैसे कि Neha Kakkar, सोनू कक्कड़, टोनी कक्कड़, लेकिन Jammu में भी एक लड़की है जिसका नाम है रितिका कक्कड़। अब आप सोचोगे कि सारे सिंगर्स का नाम ले रही हूँ, जी हाँ, ये भी एक कक्कड़ जो है वो singer ही है। So welcome Ritika, कैसे हो आप?
Thank you, thank you so much ma'am. मैं बढ़िया हूँ, आप बताइए।
अच्छा, ये जो आपका नाम है रितिका कक्कड़, तो ये रियल में रितिका कक्कड़ है या कुछ और?
जी। अ, नहीं नहीं, मेरा नाम पूरा रितिका मेहरा है और मैं Neha Kakkar जी की बहुत बड़ी फ़ैन थी <laughs> जिसके रिलेटेड मैंने उनका फर्स्ट कवर सॉन्ग भी किया था और फिर मुझे इस गाने के बाद मेरे नाम के आगे जो कक्कड़ टैग लगा दिया गया था।
अच्छा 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 अच्छा, मतलब ये लड़की है Neha Kakkar की फैन है और इसके नाम के आगे कक्कड़ भी इसलिए लगा क्योंकि ये Neha Kakkar की फैन है, फैन है और बहुत अच्छा गाती है, है ना?
<laughs> जी जी बिल्कुल। जी बिल्कुल।
तो भाई गाने की बात आई तो पहले एक गाने से शुरुआत करते हैं, ताज़ी ताज़ी शुरुआत। चलो भाई एक Neha Kakkar का ही सॉन्ग सुना दो हमें।
जी बिल्कुल।
हम्म।
होवे आखिरी साथ तेरा ना बैठा कोल मेरे तू होवे, जदों जावां इस दुनिया तो तेरा मेरे वल मूंह होवे। सोचा संधू दियां इत्थे आके हार दियां दो गल्लां करिए, हाय दो गल्लां करिए, प्यार दियां दो गल्लां करिए, दो गल्लां करिए प्यार दियां, आजा गल्लां करिए, हाय दो गल्लां करिए।
क्या बात, क्या बात है यार। चलो दो गल्लें कर ही लेते हैं हम यहाँ पे बैठे हुए हैं तो हैं।
Thank you. जी बिल्कुल बिल्कुल।
यार इतना प्यारा गाती हो, मतलब कहाँ से हो? Jammu से हो आप बेसिकली?
जी जी बिल्कुल, Jammu से ही हूँ मैं।
तो कहाँ थे पहले आप, मुझे दिखी क्यों नहीं इतनी देर से? कहाँ काम करते हो आप, मतलब Jammu में काम करते हो या Jammu से बाहर?
अ, जी मैं Jammu से बाहर ही काम करती हूँ। एटलीस्ट मैं जो भी परफॉर्मेंस करती हूँ अपनी अ, सारी पंजाब में ही करती हूँ।
अच्छा अच्छा, मतलब आप पंजाब में, अ, मतलब परफॉर्मेंसेस करते हो, सिंगिंग की परफॉर्मेंसेस?
जी। जी जी बिल्कुल। अ, जैसे अ, जागरन्स हो गए, अ, सूफ़ी प्रोग्राम्स हो गए, लाइव इवेंट्स होंगे म्यूज़िक के।
हाँ। अच्छा अच्छा, हम्म। लेकिन आपको Jammu से बाहर जाकर ही प्रोग्राम करने की क्यों ऐसे लगा नीड कि मुझे बाहर करना चाहिए, क्यों Jammu में क्यों नहीं किया?
अ, Jammu में इसलिए नहीं किया क्योंकि Jammu के लोगों को इतना पता ही नहीं है कि कौन सा आर्टिस्ट जो हमारा नया Jammu में आया है उसको आगे प्रमोट करें या कुछ भी हो। तो जैसे मुझे पंजाब से काफ़ी ज़्यादा काम आता है और बुलाते हैं मुझे पंजाब के लोग, तो इसलिए मुझे फिर बाहर जाके ही काम करना पड़ता है।
अच्छा। अच्छा यार, ये तो बड़ी बेइज्जती वाली बात हुई, मतलब Jammu में इतनी प्यारी singer है, इतना अच्छा गाती है, तुमने कहा कि पंजाब में भी जागरण करती हो, है ना?
जी बिल्कुल, और आप यकीन मानेंगे मैंने इतने बड़े बड़े आर्टिस्टों के साथ काम किया हुआ है।
जैसे कि?
Master Saleem जी, माशा अली जी, जी खान जी, सरदार अली जी हो गए, सुल्ताना सिस्टर्स हो गई, कंवर गरेवाल जी हो गए।
अच्छा, क्या बात है। अच्छा। अच्छा।
और हाँ
अच्छा, कंवर ग्रेवाल जी के साथ भी, वही जो मस्त बना देंगे बीबा, वही वही ना, है ना?
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
क्या बात है यार।
और जो अ, मेरे लिए सबसे बड़ी बात थी, जो ब्लेसिंग की बात थी, नकोदर में बाबा मुराद शाह जी लाडी साईं जी का जो डेरा है, मेरी एक दिली तमन्ना थी कि मैं उस दरबार में ज़रूर एक बार हाज़िरी लगाऊं और बाबा जी ने मेरी हाज़िरी उस दरबार में लगा के, मैं उस दरबार को इतना बड़ा समझती हूँ ना अपने लिए, तो मैं सोच नहीं सकती कि उस दरबार में मैं हाज़िरी लगा चुकी हूँ और बहुत ज़्यादा खुश हूँ मैं।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ जी, हाँ जी। क्या बात है। हाँ। अच्छा। अच्छा, मतलब तुमने हाजिरी लगाने का मतलब मैं आपको बता दूं कि स्टेज पे परफॉर्मेंस किया आपने वहाँ पे।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, तो ये तो मैंने जहाँ तक मैंने सुना है कि बहुत देर के बाद जाके एक वो आती है, क्या बोलते हैं, कोई चिट सिस्टम होता है, क्या होता है, कुछ थोड़ा एक्सप्लेन करो।
जी जी जी। एक्चुअली ये पूरा सोर्स मुझे भी नहीं पता है, बट मैंने अरदास की थी बाबा जी से कि आप प्लीज़ मेरी एक बार ज़रूर उस दरबार में हाज़िरी लगाएं, तो बाबा जी ने मेरी अरदास पूरी कर दी।
हाँ। हम्म। क्या बात है यार, ये आना बहुत बड़ी बात होती है मुझे लगता है। अच्छा, चलो आपने पंजाब में परफॉर्म किया, ठीक है, सलीम जी के साथ परफॉर्म किया, अ, अभी मैंने सुना आपका रिसेंट कोई सॉन्ग भी आया।
जी बिल्कुल बिल्कुल, अ, मेरा नया सॉन्ग रिलीज़ हुआ है। इस गाने नहीं नहीं, ये मैंने बाहर की कंपनी में लॉन्च किया, दिल्ली की कंपनी में लॉन्च।
अच्छा, वो Jammu में, Jammu में ही हुआ रिलीज? हर चीज़ लड़की बाहर जाके कर रही है, मतलब क्यों, क्यों, मतलब ऐसा क्या है Jammu में इतनी अच्छी आवाज़ है लड़की की। मैंने बहुत से सिंगर्स को भी सुना हुआ है, ऐसा नहीं है कि टैलेंटेड singer नहीं है, Jammu में बहुत से टैलेंटेड singer है, मगर इसको क्यों, मतलब आप क्या कहना चाहते हो कि आपको मौका नहीं मिला या क्या?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। जी। अ, मैं यही कहना चाहती हूँ कि Jammu में बहुत सारे आर्टिस्ट हैं, जहाँ देखो आर्टिस्ट ही हैं, बट Jammu में कहीं ना कहीं वो प्लेटफॉर्म की कमी है जो कि Jammu के हर एक आर्टिस्ट को नहीं मिलती, और उसी आर्टिस्ट को जब बाहर जाके वो प्लेटफॉर्म मिलता है तो डेफिनेटली उसको जाना ही पड़ता है, क्योंकि वहाँ पे उसको Jammu से अच्छा प्लेटफॉर्म मिलता है, तो इसलिए काम करना ही पड़ता है बाहर जाके।
हम्म। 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 अच्छा यार, मैं आपको वादा करती हूँ, जब भी कोई इवेंट होगा ना, अगर आप अवेलेबल हुए, क्योंकि आप बोल रहे हो कि पंजाब में ज़्यादा रहते हो, अगर अवेलेबल हुए तो आप क्या हमारे इवेंट में परफॉर्म करना चाहोगी?
जी बिल्कुल बिल्कुल। जी बिल्कुल बिल्कुल। <laughs>
Jammu की Neha Kakkar हैं, Jammu की Neha Kakkar Chatter Box के साथ परफॉर्म करना चाहेगी, देख लो कैमरा पे है, ठीक है।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, पक्का पक्का।
<laughs> चलो ठीक है, ये तो हुई बात। अब मैं आपसे कुछ ऐसा सुनना चाहती हूँ, मतलब जो मैं कहती हूँ बाहू प्लाजा के चार बंदे खड़े होकर ताड़ी नहीं ना मारे तो Chatter Box की वीडियो फेल है फिर।
जी।
<laughs> कुछ सुना दो, कुछ अच्छा सा पंजाबी सुना दो या कुछ भी सुना दो।
आ, जी आ, मैं आपको नकोदर दरबार में जो मैंने वहाँ पे हाज़िरी लगाई थी, मैं आपको वो ही सुनाऊंगी।
क्या बात है, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
चार चिराग तेरे बलन हमेशा, चार चिराग तेरे बलन हमेशा। हो पंजमा में बालन आई ओ बला झूले लालन। पंजमा में बालन आई ओ बला झूले लालन। सिंदड़ी दा सेवण दा सखी शाबाश कलंदर, दमादम मस्त कलंदर, अली दा पहला नंबर, दमादम मस्त कलंदर, अली दम दम दे अंदर, हो लाल मेरी, लाल मेरी।
क्या बात है यार, कितना प्यारा गाया। वो देखो दूर से ताड़ियां बज रही हैं।
Thank you thank you so much
देखो भाई कितना प्यारा गाया लोग, वो देखो सारे ताड़ियां बजा रहे हैं भाई। देखो अब ये आप मानते हो सक्सेसफुल हुए कि नहीं हुए?
so much जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
यार एक आर्टिस्ट को क्या चाहिए होता है? अप्रिसिएशन चाहिए होती है कि एक आर्टिस्ट जब कुछ परफॉर्म करता है उसको चाहिए कि जो बंदे सुन रहे हैं उनको अच्छा लगना चाहिए।
जी।
ये बात मेरे को लगता है सबसे बड़ी चीज़ होती है, है ना?
जी बिल्कुल बिल्कुल हाँ जी।
बिल्कुल। देखो यार इतनी प्यारी लड़की है, Jammu की लड़की है, आप इसको Jammu की Neha Kakkar कह के भी बुला सकते हो। मैंने तो तुम्हारा नाम डाल दिया, ठीक है? लोगों ने कक्कड़ डाला तो मैंने नेहा भी दे दिया साथ में, ठीक है?
ठीक है ठीक है। पक्का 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 <laughs> डेफिनेटली।
कितनी प्यारी लड़की है, मतलब छोटी सी है अभी, इतनी कोई एज भी नहीं है इसकी। अभी मैं कहती हूँ कि ये तुम्हारा स्ट्रगलिंग पीरियड है, अभी लोगों को इसको support करना चाहिए ताकि ये आगे पहुँचे।
जी बिल्कुल। जी।
आगे पहुँच के ना आपने उन लोगों की तरह नहीं बनना जो आपको support नहीं करते, ठीक है?
बिल्कुल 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 जी।
आपने भी बाकियों को support करना है, ठीक है?
जी जी जी।
तो मैं Jammu के जितने भी लोग हैं उनको बोलना चाहूँगी कि इसे support करो ज़्यादा से ज़्यादा। क्या है यार, एक किसी आप कोई इवेंट करवाते हो उसमें एक बच्ची को अगर आप एक प्लेटफॉर्म दे दोगे काम करने के लिए तो कुछ मुझे नहीं लगता कुछ कोई बड़ी बात है, है ना?
जी बिल्कुल बिल्कुल।
चलो ठीक है, ये तो बात हुई, अब ये इतनी बात होगी Jammu के आर्टिस्टों की। अब मुझे ये बताओ आपका जो नया सॉन्ग आ रहा है वो भी गा के सुनाओ अब हमें।
जी। सॉन्ग आ नहीं रहा है, आ चुका है, रिलीजिंग हो गई है।
अच्छा सॉन्ग आ चुका हुआ है, हम लेट हो गए भाई।
<laughs>
<laughs> अच्छा हाँ
सॉन्ग आ चुका है, आप यूट्यूब पे जाके भी इस गाने को सुन सकते हैं।
ठीक है, सुनाओ फिर थोड़ा सा।
जी जी बिल्कुल।
हम्म,
ਫੁੱਲਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਜਾਂ ਜਿਸਮਾਂ दी लैनै, ख्वाबां च दिसे मैनू सोहा नाल सोने। तेरा इंतजार वे मैं करदी रही, मुड़ के ना आया मैं तारे गिनदी रही। ओ इंजे वे कादा तू शायर बनया, तेरी यादां च मैं तवायफ बन गई।
क्या बात है,
तू बेशरम तू बेशरम तू कीदे ते मरदा ऐं, मेरे ना जीने या ओदे ना जीने।
क्या बात है यार, कितना प्यारा लिरिक्स किसने लिखे हैं इसके?
अ, आप यकीन मानिए ये जो अ, गाना जिसने कंपोज़र किया हुआ है म्यूज़िक नहीं नहीं बिल्कुल भी नहीं।
हाँ जानी तो नहीं था कहीं? जानी।
और ये हमारे Jammu का लड़का है और इसका नाम है एनजे नीरज और ये बहुत अच्छा लिखता भी है और डायरेक्ट भी करता है।
हाँ अच्छा, क्या बात है यार।
जी।
अच्छा कितना प्यारा सॉन्ग लिखा हुआ है और गाने वाली तो मैं क्या ही बोलूं, वो तो बहुत प्यार, इतनी मीठी आवाज़ तो मैं मैं सीरियसली बोल रही हूँ, तुम्हारी आवाज़ बहुत मीठी है।
Thank you thank you so much
कई लोग होते हैं ना बड़ी मुर्कियाँ लगा लेते हैं और एक एक आवाज़ की ना एक बड़ी प्यारी चीज़ होती है, उससे सिंपल गाना।
thank you thank you so much जी। जी।
ये सिंपल गाने वाले लोग ना बहुत कम मिलते हैं।
जी, बिल्कुल बिल्कुल।
और तो वो मुर्कियाँ लगाने वाले भी मिल जाते हैं आजकल कर देते हैं, लेकिन जो जो प्यार जो होता है ना सिंपलिसिटी वो तुम्हारी आवाज़ में है तो बहुत प्यारा है।
जी। Thank you thank you so much ma'am
और मैं ये भी बता दूँ, ये लड़की जो है रितिका रितिका कक्कड़, Neha Kakkar जो भी है हाँ Neha Kakkar ठीक है। तो ये जागरण भी करती है, पंजाब में तुम जागरण करते हो है ना?
जी जी, मैं पंजाब सूफ़ी प्रोग्राम्स हो गए लाइव इवेंट्स हो गए, ये सब करती हूँ।
हाँ अच्छा। अगर तुम्हें किसी ने कांटेक्ट करना हो तो वो कैसे करेगा?
आप मेरी इंस्टा पे भी मुझे जब फॉलो करेंगे, मैंने वहाँ पे बायो में भी अपना कॉन्टैक्ट नंबर डाला।
पहले अपना नाम तो बताओ इंस्टा पे क्या है?
जी जी, मेरी इंस्टा की आईडी है रितिका कक्कड़ ऑफिशियल सेवन एट सिक्स और मेरे आगे आने वाले प्रोजेक्ट जो है वो सभी मेरे अपने चैनल पे रिलीजिंग होगी उन चैनल की और मेरा यूट्यूब चैनल है Jammu दी रितिका कक्कड़।
हाँ ठीक है। Jammu दी रितिका कक्कड़ है तो मैं जिसको इसकी आवाज़ ना Neha Kakkar आवाज़ छोड़ो यार जो Neha Kakkar इसको बुलाए कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना Neha Kakkar करके support कर दो Jammu की Neha Kakkar और जागरण के लिए आप इसे कांटेक्ट कर सकते हो इसके इंस्टा हैंडल पे जाके डीएम कर सकते हो है ना?
जी।
तो अ, कुछ और सुनाना चाहोगे? कोई डोगरी भी सुना ओड़ो Jammu दे हो तो फिर Jammu दी तो होना चाहिए गाना है नहीं?
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी।
Jammu कोई एक डोगरी गाना भी सुना दो ठीक है?
आपूं ते टुरी जंदा नौकरी चाकरी, आपूं ते टुरी जंदा नौकरी चाकरी, मिगी फड़ाई जंदा खुरपा दातरी, कम्मे कन्नै ओए कम्मे कन्नै टुट्टी जंदा लक्क बो, माड़े बांकू देआ चाचुआ, अ'ऊं गलानियां सच्च बो, माड़े बांकू देआ चाचुआ।
आए हाय। क्या बात है यार कितना प्यारा गाती है। तो गाइज मैं तो कहती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा हमारी Jammu की Neha Kakkar को support करो।
सो आप सभी यूट्यूब पे जाके मेरा गाना ज़रूर सुनें। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप मेरे गाने पे रील्स बना के मुझे इंस्टा पे कोलैब मेंशन और टैग कर सकते हैं और इतनी सारी मुझे रील्स बना के भेजिए ताकि मैं अपने यूट्यूब सॉरी इंस्टा के चैनल पे अपलोड कर सकूं।
और खूब सारा प्यार दो और बाकी की वीडियोस के लिए देखते रहिए द Bye guys.
Chatter box. <laughs>